मा शेरा वाली, हे पहाडा वाली मा, तू ही इस जगत में उजाला फैलाती है, अंधेरों को मिटाती है। मेहरा वाली मा, जब महिशा सुर्णे स्वर्ग पर आक्रमन करके, इंद्र का सिहासन चीन लिया था, तब देवगण भी त्राही त्राही करते हुए, ब्रम्ह, विश्नु और महादेव की शरण में गह थे। सभी देवताओं के संकट को मिटाने, उन त्रे देवों ने तुम्हारा ही ध्यान लगाया था मा जोतावाली, उन सभी के प्राणों से प्रगटी हुई, दिव्य जोती के समुह में से, हे मा दुरगा, तुमने अद्भुत रूप धारण किया था। तब तीनों लोग तुम्हारी जैजैकार से गूज उठे थे। शेर पे सवार होके आजा शेर आवाली है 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 शेर आवाली है शेर आवाली है शेर आवाली है जो तुमा जगा के तेरी आस ये लगाई है जिनका न कोई उनकी तुही मा सहाई है रोशनी अंधेरों में दिखा जा शेर आवाली है शेर पे सवार होके आजा शेर आवाली है शेर आवाली है अमा जोता आवाली है शेर आवाली है अमा जोता आवाली है रखियों मा लाज इन अखियों के तारों के दूबने न पाए नईया हम बे सहारों की नईया कुके नार पे लगा जा शेर आवाली है शेर पे सवार होके आजा शेर आवाली है शेर आवाली है मा जोता आवाली है शेर आवाली है अमा जोता आवाली है सचे दिल से ध्यानों जी ने जब था बुलाया मा कटा हुआ शीश तूने घोले का लगाया मा बगतो की आन को बचा जा शेर आवाली है बगतो की आन को बचा जा शेर आवाली है शेर आवाली है मा जोता आवाली है शेर पह सवार हो की आजा शेर आवाली है माँ शेरावाले के भक्तों के हर बात निराली होती है माँ के भक्त की बातों के गहराईयों में छेपे हुए ज्ञान के मोदियों को माँ का सच्चा भक्त ही परक सकता है माता वैश्णों का परम भक्त एक किसान था कड़ी मेहनत करता था और मस्त रहता था एक दिन मदनपुरा का राजा घोड़ी पे सवार हो उस ओर से निकला पसीने से तर बतर किसान को देख कर बोला भाई इतनी मेहनत करके कितना कमा लेते हो किसान ने कहा हे राजन मुझे जितना चाहिए उतना माशेरावाली की कृपा से मिल जाता है मजदूरी करके जो भी मिलता है उसके चार हिससे कर देता हूँ राजा ने पूछा वो क्यों भला एक हिसा खाने के लिए एक हिसा पिछला कर्स चुकाने के लिए एक हिसा आगे के खर्च के लिए और एक हिसा पानी में फेंगने के लिए राजा ने किसान से पूछा तुम्हारी बातें रहस से पूर्ण है समझाते हुए किसान ने कहा एक हिसा मेरा और मेरे बीवी बच्चों का ये हुआ खाने का एक हिसा मेरे बूरे माबाप का खर्च ये हुआ पुराना कर्स एक हिसा मेरे बादवादी पीडी के लिए ये हुआ आगे का खर्च एक हिसा दान में देना ये हुआ पानी में फेंकना राजा को किसान की बाद जच गई लेकिन उसने कहा ये रहस से कभी किसी को ना बताना जब तक कि तुम राजा का मूँ एक हजार बार ना देख लो किसान ने राजा की बात मान ली अगले ही दिन राजा ने अपने दर्बार के विद्वानों को बुलाया और उन चार बातों का रहस समझाने के लिए कहा सभी विद्वान चक्रा गए लाक सिर्द धुनने पर भी उन्हें बातों का राज से समझ में नहीं आया आखिरकार उन्होंने एक दर्बारी से इस बात का पता लगाया कि राजा कल किस के पास गए थे और वे लोग उस किसान के पास पहुँचे और उससे रहस से बतलाने की विनतिकी किसान पहले तो टालमटोल करने लगा लेकिन जब वे लोग बास नहीं आए तो कहा रहस से तब बतलाया जाएगा जब एक हजार सोने की मोहरें उसे दे दी जाएं दर्बारी विद्वानों ने राजा के कोप से बचने के लिए सोने की मोहरें किसान को लाकर दे दी उसने सारा रहस से बतला दिया अगले दिन जब दर्बारियों ने राजा को हू बहू किसान वाला रहस से सुना दिया तो राजा को विश्वास हो गया कि ये बातें किसान ने ही वचन भंग करके दर्बारियों को बतला दी है उसने किसान को बंदी बनवा के दर्बार में बुलवाया तुमने हजार बार हमारा मूँ देखे बिना रहस से दूसरों को क्यों बतलाया तुम्हें प्राण दंड मिलेगा किसान ने कहा महराज इन्होंने आपके चेहरे वाली एक हजार स्वण मुद्राई मुझे दी मैंने एक एक करके आपका चेहरा हजार बार देखा तबी रहस्य बतलाया मैंने वजनभंग कहां किया महराज ये सुनकर राजा किसान पर प्रसन्न हुआ और उसे और भी इनाम दिया ये उस किसान की बुद्धिका नहीं जगत जननी माता की दया का चमतकार था मा की क्रिपा से उस किसान ने मौद को भी हरा दिया दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो देर भई बड़ी देर भई यू न देर लगाया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो मुद्दत हो गई हाथ पसारे अभी सुनी फर्याद नहीं मा जग जननी इन बच्चों की आई तुम्हें क्यों याद नहीं हम है बड़े कमजोर हमारा सबर न यूँ आज माया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो दूनी रमाई अलख जगाए बिगड़ बना दो बात मा अश्ट भुजी मा पच्चों के सर कोई तु रख दो हात मा जीते हैं जो तेरे सहारे उनको ना तड़ पाया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो सचे मन से चिंता हरनी हम तो पुकारे जाएंगे तू ही सुनेगी तुझे कहेंगे जोली यही पहलाएंगे छोडेंगे ना चर्म तुमारे चाहे हमें तुकराया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो दया करो मा दया करो अब तो मुझ पर दया करो देर भई बड़ देर भई यून देर लगाया करो मा जोता वाली बड़ी दयालू है वो अपनी संतानों को गुमरा होने से बजाती है भूले भटके संसारी जीवों को सही रास्ता दिखाती है सुहादपुर गाउं का एक सहुकार था किमतिलाल अनाज और खेद किर्वी रखना सूत पर उधार पैसा देना और गरीब अनपर किसानों को लूट लेना यही था उसका काम इस तरह बेशुमार दौलत जमा कर ली थी उसने एक दिन करोणों के मालिक गीमतिलाल के अंतरात्मा से एक आवाज उठी सेठ गीमतिलाल गरीबों के खून पसीने और आँसों में भेगी दौलत तो तुमने खूब कमा ली लेकिन ये सब तो यहां के सुख के लिए किया सुर्ग में सुखी रहने के लिए क्या प्रबंद किया कुछ भी तो नहीं अरे इतना सब कुछ है तो पुन्य कमा भगवान का विशाल मंदिर बनवा कीमतिलाल ने आतना की आवाज सुनकर तुरंथी एक अतिभव्य मंदिर के निर्मान का संकल्प किया दूसरे ही दिन उसने पैसे की बंद जोडियों के मूँख खोल दिये मंदिर का निर्मान शुरू हुआ हजारों मजदूर राद दिन जुट गए उस कारे में तबी एक दिन फटे हाल एक सादू वहां से निकला सादू कीमतिलाल के पास आकर बोला सेट जी सुना है और देख भी रहा हूँ कि आप सुर्ग में ठाट बाट से रहने का इंतजाम अभी से कर रहे हो कीमतिलाल अभीमान से बोला सही सुना है तुमने मैं ये मंदिर इसलिए बनवा रहा हूँ कहो क्या अग्या है सादू बोला मैं ठहरा गरीब सादू मेरे पास केवल ये सुई है चोटी सी सुई इसकी सिवाक कुछ भी नहीं मेरे गुरू ने मुझसे कहा था बेटा हरे इनसान को मरते वक्त अपना सर्वस्व यहीं छोड़ जाना पड़ता है कुछ भी साथ नहीं ले जा पाता लेकिन आज आपको देखा तो पता चला कि आप स्वर्ग में इसी ठाट बाट के साथ पहुँचोगे अगर कष्ट ना हो तो एक छोटा सा काम करोगे तिमतिलाल बोला अरे बाबा जल्दी कहो आपका काम हो जाएगा सादू ने कहा यह सुई भी अपने साथ लेते जाना मैं जब स्वर्ग वासी हो जाऊंगा तब वहाँ आकर तुमसे ले लूँगा वहाँ के चमकीले कीमति वस्त फटेंगे तो यह सुई सीने के काम आएगी सादू की इतनी सी बात सुनते ही कीमतिलाल की आँखे खुल गई वो उस महात्मा की चर्लों में गिर कर बोला महराज आप बिलकुत सच कह रहे हैं मरने के बाद जब अपना ये शरीर तक साथ नहीं आता तो भला और वस्तुएं क्या साथ आएंगी मैंने बहुत सारे पाप किये हैं उन पापों का प्राश्चित मुझे स्वयम यही देवी मा की आराधना भक्ती और सेवा से करना होगा वरना मुझे नरक में भी जगा नहीं मिलेगी साथु के रूप में माता वैश्णो देवी का वो सेवक इमतिलाल को सही रह दिखाकर अपनी रह चलता बना उसके होंटों पर मा की भक्ती का ही गीत था अपना काम है चल्डों में तेरे मा देना आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारी मर्जी अपना काम है चल्डों में तेरे मा देना आरजी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारी मर्जी पाश्कुए के पाश्कुए च्यासे आते जाते रहेंगे दुखी दुखडे मसिहां को सुनाते रहेंगे कोई तुझसे भवानी मजाएदाद मंगेगा कोई पलड़ा फ़ला के माँ आवलाद मंगेगा जैसी जिसकी तमना होगी देगा अर्जी खैर देना या न देना मैया ये तुम्हारी मरजी अपना साम है चर्डों में तेरे मा देना अरजी खैर देना या न देना मैया ये तुम्हारी मरजी तेरे द्वार से कई उची शान चाहेंगे दान करने को महादानी दान चाहेंगे कुछ तुझ से मवर सिधा सादा मागेंगे कुछ अपनी आवकाद से भी ज्यादा मागेंगे जैसे जिसकी तलब होगी देगा अरदी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारी मरजी अपना काम है चल्णों में तेरे मा देना अरदी खैर देना या ना देना मैया ये तुम्हारी मरजी किसे क्या कब देना ये तो तु ही जाने है तेरी शक्ति को दुनिया सारी ही माने है भक्ति भाव से जिसने तेरा नाम लिया है तुने गिरते हुए को आकर ठाम लिया है समझ होगी जैसे भी जिसकी देगा अरजी खर देना या ना देना मैया ये तुम्हारी मरजी अपना पाम है चर्णों में तेरे मा देना अरजी खर देना या ना देना मैया ये तुम्हारी मरजी मैया पहाड़ा वाली की लिला ही न्यारी है वो अपने भक्तों पर दया अवश्य करती है परंतु कठोर परिक्षा लेने के बाद गरीब दास बहुत ही गरीब था दूसरों की सुक संपत्ति देखकर उसका मन भी लल्चाया करता था वो चाहता था कि उसके जोपड़े की जगह जवाराज से जड़ा सोने का महल हो ऐसा महल जिसे देख बड़े बड़े राजा महराजा चक्रवर्ती समराट भी तरस जाएं धन वैभव प्राप्ति के लिए गरीब दास ने सब देवी देवताओं से मननते मांगी लेकिन बात न बनी तब एक सादू के कहने पर गरीब दास ने माता भगवती को अपने रुदय मंदिर में बिठाया उसी का दिनराज सुमिनन करते हुए वो आगे बढ़ा कई दिनों तक चलते रहने के बाद वो पहुचा एक सुनसान बेयाबान जंगल में जहां उसे एक बुढिया मिली वो बोली बेटे क्या खोजने के लिए इस तरह भटक रहा है गरीबदास ने अपने मन की इच्छा उस बुढिया को बताई तो वो बुढिया बोली अरे पगले तू जिस खजाने की खोज में भटक रहा है वो तो वहां सामने वाली पहाड की नीचे वाली गुपा में चिपा है जा वहां जाकर जितने रतन उठा सके उठा ले गरीबदास की खुशी का पार न रहा बुढिया ने जो जगा बतलाई थी वो उसने धून निकाली चट्टान हटाकर वो गुफा में दाखिल हुआ वहां बिखरे पड़े अमूल यहीरे जवाहराद की चका चौन से गरीबदास की आँखे चुधिया गई उससे अफसोस इस बात का था कि साथ में वो इतने जोलियां नहीं लाया था फिर भी उसने हीरे जवाहराद बटोरने शुरू किये तब ही उपर गरगरहाद सुनकर वो खबराया चट्टान एन गुफा के मूँ के पास लुड़कती हुई आई और गुफा का द्वार बंद हो गया हवा रुख जाने से गरीबदास का दम खुटने लगा वो छट पटाते हुए सोचने लगा अगर दम खुटने से मेरे प्राण निकल गए और मैं मर गया तो ये हीरे जवाहराद मेरे किस का आवाएंगे मैं गरीब ही ठीक था कम से कम खुले हवा में सांस तो ले पाता था गरीब दास खबराया, छट पटाया, थर थराया तब उसे सादो की बात का समरन आया उसने वही मा शेरावाली का नाम पुकारा हे शक्तिगाईनी, मेरा वालिये मुझे बचा ले मेरे प्राण बख्ष दे, मुझे धन्वान नहीं बनना उसके सच्ची पुकार मैया ने सुन ली चटान हटी, कुपा का दर्वाजा खुला और हवा के जोंके के साथ ही गरीब दास के सामने वही बुढ़िया मा शेरावाली के रूप में आखड़ी हुई मा मुस्कुरा रही थी, आशीरवाद दे रही थी गरीब दास दोड़ कर माता के चरोणों में किर पड़ा और विनती करने लगा सुनो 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 बिनती मा मेरे सुनो सुनो बिनती मा मेरे मुझे को तू ठुकरा नाना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो बिंती मा मेरी जर जर बैते आकसे आसु रोता है मन मेरा सारी दुनिया छोड के मैंने द्वार है ढूडा तेरा माल आखों तूने तार दिये बच्चों पे सुखवार दिये मुझको भी विस्रा नाना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो बिंती मा मेरी सत्य कर्म और धीर ज्मन का तुझसे नाना तुझसे है सब लेना खाली जोली तरस रही है डालना मुझको देना दुख सुक तेरे हाथों में कर दे उजाला रातों में करना कोई वहाना ना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी सुनो सुनो बिंती मा मेरी तेरे खजानों में जग जननी तीन लोक की माया तीन लोक की माया सुरिष्टी के हर जीवन तुझ से जो मागा सो पाया मैं भी खड़ा हूँ दर तेरे दुख संता पुत हर मेरे और मुझे धर सा नाना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी मुझे को तुटुक रानाना भटके को भटका नाना सुनो सुनो बिंती मा मेरी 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 मा शेरावाली ने हम सभी को सबसे कीमती ये मानव जन्म और मनुश्य का शरीर दिया है फिर भी हमारी आँखों के आगे अग्यान का जो पर्दा है उस कारण हम असली धन को देख नहीं पाते एक नौजवान गरीबी से तंग आकर अपने भाग्य को कोसने लगा गरीबी दूर हो इस उपाय की खोज में वो एक संथ से मिला महात्मा ने उसकी पूरी बात सुनी और बोले बेटे मैं एक व्यापारी को पहचानता हूँ वो मनुश्य के अंग खरीद कर अच्छे पैसे देता है तुम अपनी दोनों आखें बेच दो से वो पचास हजार रुपे देगा युवक बोला हाँ आप कैसी बात करते हैं महाराज पचास हजार रुपे लेकर मैं क्या करूंगा बिन आखों के अंदा नहीं हो जाऊंगा तब संत ने कहा तो ठीक है दोनों हाथ बेच दो तीस अजार रुपे मिल जाएंगे युवक बोला अरे दो हाथ बेच कर तीस अजार रुपे मिल भी गए तो किस काम आएंगे मुझे अपाहज नहीं बनना अच्छा तो ऐसा करो अपनी दोनों टांगें उसे बेच दो बीस अजार रुपे मिल जाएंगे चलो दो ना सही एक टांगी बेच दो दस अजार रुपे क्या बुने है नौजवान बोला वा माराज वा क्या रास्ता बताया है धन कमाने का मैं लंगड़ा नहीं हो जाऊंगा संत बोले फिर ठीक है पूरा शरीर एक लाख में बेच दो नौजवान बोला एक लाख तो क्या अगर कोई एक करोड भी देगा तो भी मैं अपना शरीर नहीं बेचूंगा संत बोले बेटे मैं यही समझाना चाहता हूँ तुम्हे भगवान ने जब करोड़ों नहीं अर्बों खर्बों की कीमत का ये शरीर दिया है तो भला तुम गरीब क्यों मानते हो अपने आपको नौजवान संत के चरणों में गिर कर बोला महत्मन आपने मेरी आँखे खोल दी आग्या दीजे मुझे क्या करना चाहिए संत बोले वत्स मानव शरीर एक अपार खजाना है अपने हरंग से काम लो इस शरीर के रोम रोम में शक्ती रूपनी जगदंबे का आवान कर मा शेरावाली तेरे मन मंदिर में आन बसेगी तब सोना चांदी हीरे जवाहराज तो क्या जो तु चाहेगा वो ही पाएगा जा मा की भक्ती में लीन हो जा कण कण में मा की दर्शन कर मा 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 तुम बसी हो कण कण अंदर मा हम ढोड़ते रह गए मन्दिर में हम मूड मती हम पंजाने मा सार तुमारा क्या जाने तुम बसी हो कण कण अंदर मा हम दूनत रह गए मन्दिर में तुम बसी हो कण कण अंदर मा हम दूनत रह गए मन्दिर में तेरी माया को ना जान सके हम मोह की नित्रा सोई रहे मा इधर मुदर ही खोई रहे तो सूरज तो ही चंदर मा हम ढूनत रह गए मन्दिर में हर जगा तुम्हारे डेरे मा कोई खेल न जाने तेरे मा इन नेनों को ना पता लगे किस रूप में तेरी जोत जगे तू परबत तू ही समंदर मा हम डूनत रह गए मन्दिर में कोई कहता तुम ही पवन में हो और तुम ही ज्वाल अगन में हो कहते हैं अंबर और जमी तुम सब कुछ हो हम कुछ भी नहीं फल फूल तुम ही हो तरवर्मा फल फूल तुम ही हो तरवर्मा हम डूनत रह गए मन्दिर में दुर्भागी और अभिमानी मनुष्य दयाहीन होकर अंजाने में पापों की गठरियां बांद लेते हैं एक रानी थी नाम था रूपमती एक दिन वन विहार करते करते वो एक नदी के तट पर जा पहुंची सहेरियों के साथ उसका जी चाहा किसनान किया जाए पर जैसे ही उसने नदी के पानी में पाउं रखा उसके शरीर में कपकपी आ गई पानी बहुत ही ठंडा था जैसे तैसे उसने डुबकी लगाई और बाहर आ गई बाहर जोरों के हावा चल रही थी पूरा शरीर ठर ठराने लगा रानी ने दासियों से कहा लकडियों का प्रबंद करो ताकि उन्हें जलाकर बजन को गरबाया जा सके जब लकडियों का प्रबंद ना हो पाया तो रानी ने नदिया के पास ही बनी एक गरीब की जोपड़ी में आग लगा देने की आग्या दी वैसा ही किया गया लेकिन देखते ही देखते आग आसपास की जुग्यों में फैल गई कोला हल मच गया एक साथ कई गरीब बेघर हो गए रानी का काम तो हो गया पर गरीबों की बस्ती खाक हो गई राजा न्याए प्रिय था प्रजा जनों की फरियाद सुनकर उसने हुक्म दिया रानी को महल से खसीत कर बाहर लाओ उसे गंदे फटे कपड़े पहना कर दर्बार में हाजिर करो वैसा ही किया गया राजा ने कहा अरे निश्चुर तूने बहुत बड़ा पाप किया है तू अपने सुख के लिए दूसरों की व्यता न समझ पाई मैं तुझे इसकी कड़ी सजा देता हूँ आज से भीक मांग मांग कर जब तक तू इन बे घरों के लिए रहने की जोंपणों का इंतजाम नहीं कर देती तब तक तुझे इस महल में नहीं आने दूगा देवी मां अपने भक्त जनों पर कभी आज नहीं आने देती क्योंकि मां का न्याय सदा ही दुख्यों को दुखों से बचाता रहता है आज तुम्हारे भक्त जनों पर आये क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे भक्त जनों पर आये क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों अम्देरानी जै हो तेरी महारानी जै हो तेरी देवारानी जै हो तेरी जै हो तेरी जै हो तेरी दया से पथर भी तर जाते हैं एक ही पल में दुख सभी हर जाते हैं शेरा माही मा लाटा माही ओ जहां जलाए आशा की तू जोती माँ वहां के कंकर बन जाते हैं मोती माँ शेरा माली मा लाटा माली ओ, तेरा पुजारे इस अंकट में घब राएं क्यों, जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाएं क्यों आज तुम्हारे वक्त जनों पे राएं क्यों, जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाएं क्यों सुखे में तू जल्धल करने वाली मा गागर में तू सागर भरने वाली मा जादू तेरा बोले है सर चड़के मा तू चाहे तो मुर्दों का दिल धर के मा नाम दिवानों को मुहमाया बटकाए क्यों जिस पे तुमारा हात है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे बंद दनों पे राए क्यों इस पे तुमारा हात है वो दुख पाए क्यों महा काली जे हो तेरी भदकाली जे हो तेरी खंडे वाली जे हो तेरी जे हो तेरी जे हो जब भी बरसे तेरी तया का बादलमा आपका दर्या हो जाता है शीतलमा होनी को अन होनी तुम ही करती हो संकट हरनी सबके संकट हरती हो तुमारा हात है वो दुख पाए क्यों आज तुमारे वक्त जनों पर आए क्यों जो तुमारा हात है वो दुख पाए क्यों दुर्भागी और अभिमानी मनुष्य दयाहीन होकर अंजाने में पापों की गठरियां बांद लेते हैं एक रानी थी नाम था रूप मती एक दिन वन विहार करते करते वो एक नदी के तड़ पर जा पहुँची सहेरियों के साथ उसका जी चाहा किस नान किया जाए पर जैसे ही उसने नदी के पानी में पाउं रखा उसके शरीर में कपकपी आ गई पानी बहुत ही ठंडा था जैसे तैसे उसने डुपकी लगाई और बाहर आ गई बाहर जोरों के हवा चल रही थी पूरा शरीर थर थराने लगा रानी ने दासियों से कहा लकडियों का प्रबंध करो ताकि उन्हें जला कर बदन को गरबाया जा सके जब लकडियों का प्रबंध ना हो पाया तो रानी ने नदिया के पास ही बनी एक गरीब की छोपड़ी में आग लगा देने की आग्या दी वैसा ही किया गया लेकिन देखते ही देखते आग आसपास की जुग्यों में फैल गई कोला हल मच गया एक साथ कई गरीब बेघर हो गए रानी का काम तो हो गया पर गरीबों की बस्ती खाक हो गई राजा न्याय प्रिय था प्रजा जनों की फर्याज सुनकर उसने हुक्म दिया रानी को महल से घसीद कर बाहर लाओ उसे गंदे फटे कपड़े पहना कर दर्बार में हाजिर करो वैसा ही किया गया राजा ने कहा अरे निश्ठुर तूने बहुत बड़ा पाप किया है तू अपने सुख के लिए दूसरों के व्यता न समझ पाई मैं तुझे इसकी कड़ी सजा देता हूँ आज से भीक मांग मांग कर जब तक तू इन बेघरों के लिए रहने के जोंपड़ों का इंतजाम नहीं कर देती तब तक तुझे इस महल में नहीं आने दूगा देवी मां अपने भक्त जनों पर कभी आज नहीं आने देती क्योंकि मां का न्याय सदा ही दुख्यों को दुखों से बचाता रहता है आज तुम्हारे वक्त जनों पर आये क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों अंबेरानी जै हो तेरी महारानी जै हो तेरी देवारानी जै हो तेरी जै हो तेरी जै हो तेरी दया से पथर भी तर जाते हैं एक ही पल में दुख सभी हर जाते हैं शेरा वाही मा लाटा वाही ओ जहां जलाए आशा की तू जोती मा वहां के कंकर बन जाते हैं मोती मा शेरा वाही मा लाटा वाही ओ तेरा पुजारी संकट में घब राए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आश तुम्हारे वक्त जनों पे आए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों सुखे में तू जल्धल करने वाली मा गागर में तू सागर भरने वाली मा जादू तेरा बोले है सर चड़के मा तू चाहे तो मुर्दों का दिल धड़के मा नाम दिवानों को महमाया बटकाए क्यों जिस पे तुमारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आस तुमारे बंद दनों पेराए क्यों जिस पे तुमारा हाथ है वो दुख पाए क्यों बदकाली जै हो तेरी घंडे वाली जै हो तेरी जै हो जब भी बरसे तेरी दयका बादल मा आपका दर्या हो जाता है शीतलमा होनी को अनोनी तुम ही करती हो संकट हरनी सबके संकट हरती हो शेरा माली माला का वाली ओ फिर ये तेरा बंदा निर्बाए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों आज तुम्हारे वक्ति जनों पे आए क्यों जिस पे तुम्हारा हाथ है वो दुख पाए क्यों एक दिन एक महात्मा अपने शिश्यों के साथ राजा वीर सिंग के नगल में आये राजा ने विन्य पूर्वक उन्हें भोजन का आमंतरन दिया लेकिन महात्मा ने ये कहकर उसकी बात को ठुकरा दिया कि वे किसे की भीक सुईकार नहीं करते महात्मा बोले राजन अगर तू हमारे तीन बातें तीन लाक में खरीद ले तो अवर्शे हम तेरा भोजन करान करेंगे राजा तैयार हो गया महात्मा बोले पहरी बात है कि तू सुभा सुभा सुर्योदय से दो घड़ी पहले ब्राह्म मुहूर्त में उठना दूसरी बात है अतेती का आदर सतकार जीजान से करना तीसरी बात है क्रोध हाने पर शानते रखना राजा ने दूसरे ही दिन से महात्मा की पहली बात का पालन शुरू कर दिया सुर्योदय से पहले उठकर एक दिन जब वो जमुना नदी के किनारे टहल रहा था तब उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई दी राजा ने उससे पूछा तुम कौन हो? रो क्यों रही हो? उस औरत ने कहा मैं होनी हूँ रो इसलिए रही हूँ कि इस देश का राजा दो ही दिन के बाद मारा जाएगा उसे सामने वाले परवत से निकल कर एक नाग डसेगा राजा के मरते ही प्रजा जनों में हाहाकार मचेगा और पडोसी देश का राजा उसके राज्य पर थावा बोल देगा उसके राज्य को नश्ट कर देगा राजा सोचने लगा महात्मा की पहली बात का पालन करने से ये लाभ हुआ कि मुझे अपने ही मुन्ने के खबर दो दिन पहले मिल गई राजा के कहने पर मंत्रिओने राज कुमारी को राजा के रूप में राज़ा भिशेक करके राजसी हासर पर बैठने के तायारियां शुरू कर दी राजा ने मंत्रियों को अपनी मौत की खबर दे दी और कहा मेरी पुत्री के पश्चाट उसका पती राज जिसम हालेगा राजा ने स्वाइम अपने प्राण लेने वाले अतिती नाग देवता के स्वागत की तैयारी की परवत से लेकर नगर तक की रास्ते पर नाग देवता के लिए वंदनवार सजाए गए मार्क पर फूल बिछाए गए इतर छिड़का गया जगा जगा दूद भरे कटोरे रखे गए ताकि नाग देवता त्रिप्त हो सके नियत समय पर नाग देवता परवत से निकले अपने स्वागत में की गई तैयारियों को देख कर भाव विभोर उठे राजा के पास पहुँच कर नाग देवता बोले हे राजन, मैं तुम्हारे स्वागत सत्कार से बहुत ही प्रसन्न हूँ मांगो, क्या चाहते हो अपना करतबे पूरा कीजिए नाग देवता बोले तुम्हारे जैसे धर्मनिष्ठ राजा को डसना पाप है तुम्हारी मौत मैं अपने पर लेता हूँ इतना कहकर नाग देवता वही निर्जीव होकर धेर हो गए राजा ने सोचा महात्मा की दूसरी बात मानने से मुझे नव जीवन मिला है प्रजा जनों और दर्बारी सबासदों की जैजाकार के बीच राजा महल में पहुँचा अपनी रानी को एक पराए पुरुष से गले मिलते हुए देखकर उसे क्रोध हाया उसका हाथ तलवार की ओर बढ़ा तब ही उसे महात्मा की दीसरी बात याद आई महात्मा ने कहा था क्रोध हाने पर शांते रखना और जैसे ही राजा क्रोध पर काबू पाकर आगे बढ़ा तो देखा उसकी राजकुमारी पुरुष वेश में अपनी मा के कले लग रही थी राज्या भिशेक से पहले राजकुमारी ने राजा की आग्या के अनुसार पुरुष वेश धारण किया था महात्मा की तीनों बातों ने ये तीन चमतकार कर दिखाए जब मा की क्रपा होती है तो वो अपने भक्तों की जोलिया वर्दानों से इसी प्रकार भर देती है भर दे भर दे भर दे मा जोलिया भर दे मा अपने भक्तों का कल्याड कर दे भर दे भर दे भर दे मा जोलिया भर दे ओ सारे जख्की वाली ओ उचे मंदिरों वाली द्वार तुम्हारे आकर मैया कहता है हर एक सवाली बर दे भर दे भर दे मा जोलिया भर दे आये है हम भी बड़ी दूर से चलके आये है हम भी बड़ी दूर से चलके बिंती हमारी करो मन्जूर मैया दाती है नाम तेरा दे दो मुरा दे तेरे खजाने तो है भर पूर मैया ओसु है चोले वाली ओंबे दुर्गा काली शरण तुम्हारी लाखों आये शरण तुम्हारी लाखों आये पर कहना सब का है यह बरदे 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 मा जोली या बरदे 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 मा जोली या बरदे सागर से दो बूंद हम भी जो ले ले सागर का अंबे मैया कुछ ना घटेगा सागर का अंबे मैया कुछ ना घटेगा दया की तुझो मैया जोती जगा दे जीवन से अंधिया रादूर हटेगा ओ सच्ची जोता वाले ओ सच्ची जोता वाले ओ दुनिया की रखवाले चरण कमल पे जुके अने को चरण कमल पे जुके अने को पर इच्छा सब की है एक बर्दे बर्दे मा जोलिया बर्दे ज्यानो को तारा तुने श्रीधर को तारा खाली है क्यों ये मैया दामन हमारा मैया के वैया बनता रो ये नईया होगा ये एहसान हम पे तुमारा होगा ये एहसान हम पे तुमारा हो मैया शेरा वाले हो दाती महरा वाले हात पसारे वक्त कड़े हैं पर आशा सब की है एक ये बर्दे बर्दे मा जोली या बर्दे मा अपने वक्तों का कल्यार कर दे मा अपने वक्तों का कल्यार कर दे बर्दे बर्दे मा जोली या बर्दे मा संसार मार्ग में आने वाले दुखों के काटे दूर करके अपने भक्तों की जोली में सुक शानती के फूल भर देती है फूलों की कोमलता फूलों के रंग फूलों की महक गुदरत के करिश्मों का संदर खजाना है राजा महें अंदर फूलों से बहुत प्यार करता था फूलों के लगाओं ने उसे सुन्दर्ता का पुजारी बना दिया था वो प्रजा पालन के कर्तब्वे से ज्यादा भोग विलास में डूबा रहता था एक दिन संध्या होने के समय राजा की सेज सजाने का काम चमेली नाम की मालन को सौपा गया सेज इतनी सुन्दर, महकदार और कोमल सजी थी कि चमेली का मन हुआ कि एक पल वो भी उस पर लेटकर आनन्द लूट ले वो एक दो पल के लिए ही लेटी थी कि उसकी आँख लग गई वो गहरी नीन सो गई राजा जब वहां पहुँचा तो चमेली को सेज पर लेटे हुए देखकर क्रोट से तिल मिला उठा उसने आओ देखा नताओ चमेली की चोटी पकड़ी और सोर से खीच कर उसे फर्ष पर गिरा कर तहाड़ा और बेशर्म तेरी ये मजाल कि तो हमारी सेज पर लेट गई लेकिन चमेली तो रोने चीखने चिलाने की बजाए ताली बजा बजा कर हसने लगी खिल खिलाने लगी नाचने लगी राजा का करोट और भड़ा कुठा उसने सिपाईयों को बलवा कर मालन को कोड़े लगवाए कोड़े पढ़ते रहे और हर कोड़े के साथ चमेली के हसी और भी ज्यादा गूँजने लगी मारो वो उस महल और पूरे खांदान का मजाख उड़ा रही हो राजा से जब सहन्ना हुआ तो उसने सिपाईयों को रुख जाने का आदेश दिया सिपाईयों को रुखते देखकर चमेली फिर हसी और बोली बस ठक गए तब राजा ने चमेली से पूछा अरे पगली तुझे इतने कोड़ों की मार पड़ी फिर भी तु हस्ती रही तुझे दर्द नहीं होता मालन ने बहुत ही सुन्दर जवाब दिया बोली अन्नदाता मैं तो घड़ी भर के लिए अपना कर्तब्वे भूल कर फूलों की सेज पर लेटी तो इतने कोड़े खाने पड़े हासी तो इस बात की आ रही है कि जो राजा यानी आप मा जगदंबे की भक्ति और प्रजापालन के कर्तब्वे को भूल कर राद दिन भोग विलास में खोया रहता है उसे भला कितनी बड़ी सजा मिलेगी और इतना कहकर फिर चमेली हसने लगी राजा का सर शर्म से जुका जा रहा था चेहरा मुर्जाने लगा था उसे अपनी भूल का एहसास हो चुका था वो मन ही मन मा से प्रार्थना करने लगा मुझे तेरा सहारा तेरा सहारा अम्बेमा मुझे तेरा सहारा नाओ पुरानी गहरा पानी दीखे दूर किनारा तेरा सहारा अम्बेमा मुझे तेरा सहारा दुख हर नीमा जग दंबे मेरी चिंता हर लो ओ सुखदाती मा सुखों से मेरी जोली भर दो मुझे बहा कर ले ना जाए तेज समय की धारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा पवन रूप में आओ यां मा शेर पे चड़के मा शेर पे चड़के ओ भवसा गर से पार करों मेरा हाथ पकड़के तेरे होते तूट न जाए मेरी आस का तारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा वेरी जग ने कर दिया मेरा चलनी सीना मेरा चलनी सीना मेरा चलनी सीना तो हुआ क्यों तेरे भकतों का मा मुश्किल जीना मा मुश्किल जीना मा मुश्किल जीना अपनी जोती से मा कर दो दूर मेरा अंधियारा तेरा सहारा अंबे मा मुझे तेरा सहारा तिरा सहारा में मा मुझी तिरा सहारा